आप जब ये आरोप लगाते हो कि भारतीय जनता पार्टी बहुसंख्यक वर्ग के साथ खड़ी हो जाती है, तो आप अल्पसंख्यक के साथ खड़े हो जाओ। आप में से कौन गया धुन्नीपुर? कोई नहीं गया। मारे डर के उधर से गुजर नहीं रहे हो। वहां के ट्रस्ट में भी हमारे मित्र लोग हैं, क्लियरेंस उनको सब मिल चुके हैं, लेकिन काम नहीं बढ़ रहा। अखिलेश जी मंदिर बनवा रहे हैं सैफई में, कह रहे हमारा मंदिर में आओ, हम भी उद्घाटन करने वाले हैं। कमलनाथ कह रहे कहां आज भोपाल में कि हमसे ज्यादा मंदिर किसने बनवाए? कमलनाथ कह रहे हमसे बड़ा हनुमान भक्त है कोई? लो। और रत्नाकर जी कह रहे हैं कि भाजपा जो है वो बहुसंख्यक वर्ग का अपीजमेंट करती है, और कमलनाथ जी वहां जलेबी बांट रहे हैं। अरे हिम्मत जुटाओ ना भाई, जाओ ना धुन्नीपुर, क्यों नहीं जाए गए? सलमान खुर्शीद को उतारा कि तुम जाओ और न्योता मांगो अयोध्या का, राम मंदिर का। क्यों भाई? ये तो सोच लो ना, सलमान खुर्शीद छोटे नेता हैं क्या? वो जाकिर हुसैन के नाती हैं, उनके नाना थे जाकिर हुसैन, इतना तो ध्यान रखो। धुन्नीपुर क्यों नहीं भेज देते उनको? जाना चाहिए, नहीं गए। अजय राय को जाना चाहिए, नहीं गए। राहुल जी को जाना चाहिए। अखिलेश जी पिछड़ा दलित अल्पसंख्यक मोर्चा बनाए हैं, उनको जाना चाहिए, नहीं। जाओ, सर्वधर्म समभाव का शिलालेख वहां लिखो, क्या समस्या है? लेकिन हिम्मत नहीं हो रही, बोलने की हिम्मत नहीं हो रही। जाना चाहिए था ना, वो भी सामाजिकता के आधार पर बननी मस्जिद। सरकार को तो पैसा देना नहीं ना मंदिर को ना मस्जिद को, तो आप लोग योगदान करो ना, क्यों नहीं कर रहे? दीजिए, पार्टी फंड से दीजिए, अपनी जेब से दीजिए, तब तब लगेगा कि हाँ भाई ठीक है, जो कहते हैं सो करते हैं, वरना तो PDA परवान नहीं चढ़ेगा। अल्पसंख्यक ये नहीं पूछेगा कि भाई अखिलेश जी भी नहीं आए मस्जिद बनवाने, बताइए, पूछेगा ना। ये सर्टिफिकेट तो आपने खुद ही दे दिया कि योगी और मोदी मंदिर की राजनीति कर रहे हैं, तो मंदिर उनके पक्ष में चला गया। आपको तो मस्जिद बनवानी चाहिए थी तब। ये खतरनाक खेल हो जाता है, यहां संकट पैदा हो जाता है। मित्र, कर्नाटक में चुनाव हुआ, डी के शिवकुमार ने चुनाव वोटिंग से पहले कहा अगर हमारी सरकार बनी हर जिले में एक हनुमान जी का मंदिर बनवाएंगे। ये क्या था? ये तो विश्व हिंदू परिषद जैसा मामला था, बजरंग दल जैसा। बल्कि कांग्रेस ने उनको रोका तो नहीं कि ऐसा भाई साहब भाई सी बात मत बोलो, ये कम्युनल बात है।
तब कड़वा कड़वा थू और मीठा मीठा गप ये नहीं चलता भाई, तराजू बराबर रखो। कर्नाटक में सेकुलरिज्म है और उत्तर प्रदेश में कम्युनलिज्म हो जाएगा वो। किस हैसियत से कहा था कि बाहर ज़िले में हनुमान जी का मंदिर बनवाएगी सरकार? सरकार का काम हनुमान का मंदिर बनवाना है। वो डिप्टी चीफ मिनिस्टर है। तो सोचो तो, बात तो ईमानदारी की रखो भैया। कांग्रेस ने मैं फिर आज की यात्रा पर आता हूँ। कांग्रेस ने कहा कि भाई ये कहने भर से PDA नहीं जुड़ता सपा के पास। ये भाव है उस दल का जो दल ये अपेक्षा कर रहा है कि उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी हमारे साथ चले। बताइए कैसे चलेगी, कैसे चलेगी? कौ रहीम कैसे निभे बेर केर को संग, बेडोलत रस आपने उनके फाटा तंग। इतना तो आपके दोनों के बीच में अविश्वास है गहरा। ये अजय राय और समा akhilesh yadav जी के बीच में जो सांस्कृतिक वार्तालाप हुआ, ये किसी दूसरे ने करा दिया क्या? ये तो दोनों समझदार लोगों ने अपने आप ही सांस्कृतिक वातावरण वार्तालाप किया। उन्होंने अखिलेश जी ने कहा ये चिरकुट है अजय राय के लिए, अजय राय ने कहा इसने अपने बाप का सम्मान नहीं किया, हमारा क्या करेगा। ये बातें किसी दूसरे ने तो बुलवाई नहीं पांडे जी, ये तो अपनी चेतना से बोले गए शब्द हैं। या तो अखिलेश जी तो खुद ही हाईकमान है, अजय राय को हो सकता गांधी परिवार ने कहा हो कि भाई तुम बोलो akhilesh yadav के लिए, क्योंकि हमने तो ऐसी भी खबर सुनी थी कि अखिलेश अजय राय को दिल्ली बुलाया गया, राहुल गांधी ने नाराजगी जताई कि अखिलेश जी के खिलाफ मत बोलो, वो दूसरे दिन और लट्ठ लेके आ गए। और रिश्ता इतना बढ़िया बना रहे हो, फिर कहोगे दूसरे ऐसा कहते। मैं खबर देख रहा हूँ रामपुर में नूर महल मिक्की मियां के समय से, सोचिए कांग्रेस के साथ खड़ा रहा। अब मैं सुन रहा हूँ कि बेगम नूर बानो अपने बाल बच्चों नाती पोतों समेत भाजपा की ओर आ रही हैं। क्यों? वो कह रही आजम खान के पास तो कांग्रेस पहुँच गई, अब हम क्या करें? इसमें किसका दोष है? आप आजम खान के पास गए समाजवादी पार्टी को चढ़ाने के लिए कि नहीं? वहाँ भाजपा को चढ़ाने तो आप गए नहीं थे। आप ये सवाल खड़ा करने गए कि akhilesh yadav नहीं आए और अजय राय आए हैं, यही ना। akhilesh yadav को शर्मिंदगी हो, समाजवादी पार्टी मुसलमानों में कटघरे में खड़ी हो जाए, यही कोशिश थी ना मित्र, और क्या कोशिश थी?
और आप उसका वो कीमत चुकाने को तैयार हो, लेकिन सपा को कश के पिन चुभो दे, उसकी कीमत अगर ये हो कि नूर बानो अपने परिवार सहित यानी नूर महल रामपुर का भाजपा में चला जाए, बोले कोई दिक्कत नहीं, लेकिन हम आजम खान के साथ खड़े होकर akhilesh yadav को चढ़ाएंगे। इतनी अच्छी मोहब्बत के साथ चुनाव लड़ेंगे। वही बात जो कही जा रही थी, विश्वसनीयता कैसे पैदा हो, लोग कैसे भरोसा करें कि आप एक हो गए हैं, दिल मिल गए हैं, मन मिल गए हैं। इतने ज्यादा विसंगतियां पैदा कर दी आपने, और ठीक रहा दूसरे के सिर फोड़ना चाहते हो, भाई कैसे कोई सिर नहीं मिलेगा मित्र अब की, क्योंकि अब की गाली गलौज बड़े खुद कर रहे हैं, छोटों का सिर नहीं बलि चढ़ा पाएंगे इस बार ना। जो हो रहा है शीर्ष लोग ही कुश्ती कर रहे हैं। आजम खान से भी मिलने रत्नाकर सिंह नहीं गए, खुद अजय राय गए हैं, और स्वाभाविक अजय राय बिना राहुल गांधी के कहे परमिशन के तो नहीं गए होंगे। ये तो भला हो आजम खान मिले नहीं, लेकिन कांग्रेस वाले करे हमारा मैसेज चला गया और हम सेब दे आए उनको, और हम आजम खान जी के लिए संघर्ष करेंगे। बताइए, अब समाजवादी पार्टी की नाराज होना स्वाभाविक है। वो कह रहे अपने चाचा ताऊ के लिए संघर्ष नहीं कर रहे, आजम खान के लिए संघर्ष कर रहे हो, इसका मतलब हम समझ रहे हैं क्या कहना चाहते हो। ये PDA, एक और इसमें प्रश्न खड़ा होता है। जब शुरुआत में अखिलेश जी ने इसकी व्याख्या दी थी तो उन्होंने कहा था पिछड़ा, दलित और अल्पसंख्यक, और फिर जोड़ा था मुसलमान भाई। आज उन्होंने इसमें चतुराई दिखाई और कहा ए फॉर आदिवासी, ए फॉर अल्पसंख्यक, ए फॉर अगड़ा। भाई साहब ऐसा नहीं चलता ना, ये तो फिर आप जनता को बिल्कुल ही लल्लू समझ रहे हो या अपने को ढेर होशियार, ये नहीं चल सकता। तय कर लो ना ए फॉर क्या है आपके लिए। अल्पसंख्यक है तो ताकत छाती खोलकर बोलो अल्पसंख्यक, फिर पर्दे के पीछे क्यों छुप रहे हो? आदिवासी है तो आदिवासी बोलो, और अगड़ा है तो अगड़ा बोलो कि पिछड़ा, दलित और अगड़ा, फिर मुसलमान छोड़ो, लेकिन साहस तो जुटाओ। और कांग्रेस ने एक सवाल उठाया था, रत्नाकर भाई ने, वो योग्य व्यक्ति हैं, सवाल ढूंढ के लाए थे, लेकिन तथ्य तो निरपेक्ष होते हैं, वो किसी की प्रसन्नता और अप्रसन्नता के मुखापेक्षी नहीं होते।
अयोध्या में जन्मस्थल पर, राम जन्मभूमि पर जब एक बार पहले एक कार्यक्रम हुआ था शिलान्यास जैसा ही भूमि शिला पूजन का, तो पासवान जाति के एक राम भक्त ने वो काम किया था, वो पासवान था, ठीक। उसकी जात गूगल पे देखिए, PDA में फिट होता है कि नहीं, कांग्रेस भी देख ले, क्योंकि कांग्रेस भी बड़ी चेतना संपन्न पार्टी है, ठीक। पासवान कहां कौन है? कांग्रेस अभी कह रही थी कि दलित और पिछड़ों के विरोध है वहां मंदिर में। भूमि पूजन का विधान हुआ, पिछड़े ने किया, और राष्ट्रार्पित होगा 22 जनवरी को पिछड़े के जरिए। और रत्नाकर जी कह रहे थे पिछड़ा विरोधी है। इतना तो देख लो भाई, आप तो सबके सर्टिफिकेट रखते हो जात के, फिर यही देख लो, ये तो देख लेते, बात ठीक है कैसे? जब गलत बोलोगे और फिर हम बता देंगे तो कहोगे लो ऐसा बोल रहे। पासवान कौन किस वर्ग में आते हैं मैं नहीं कहूंगा, खुद देख लो। रामविलास पासवान किस वर्ग में थे? दलित होते हैं ना, इतिहास में दर्ज है। भूमि पूजन किसने किया? पिछड़े ने किया, ओबीसी। और ओबीसी की बात हो रही है, लड़ाई भी ओबीसी की लड़ रहे सब लोग। प्राण प्रतिष्ठा कौन करेगा? ओबीसी। फिर या फिर ये कहो कि हमारा ओबीसी करे, या फिर ये कहो भाई तिवारी जी गलत बात तो नहीं कही, सीधी बात सही बात है ना। ये तथ्य कैसे झुटलाओगे मित्र? और मैं तो कहूंगा जिनको लगता है अयोध्या में ट्रेन छूट गई तो बगल में धुन्नीपुर है। क्या जितने अरमान रह गए अयोध्या में नहीं पूरे कर पाए भाजपा के ही कारण सही, तो वो लोग मस्जिद बनवाने में योगदान दें, उनका सेकुलर चेहरा भी सुरखरू होगा। साहस जुटाओ और रच दो इतिहास। सौ दो सौ करोड़ रुपया पार्टी को देना चाहिए, कांग्रेस को, सपा को, बसपा को, और अपने कार्यकर्ताओं से कहना चाहिए वहां कार सेवा करो जाके। और मैं तो कहूंगा गांधी परिवार से भी किसी को जाना चाहिए। मैं तय नहीं कर रहा, मैं सुझाव, निवेदन सुझाव दे रहा हूं, क्योंकि कांग्रेस ने इच्छा जताई अभी कि मस्जिद का क्या होगा, इसलिए मैंने कहा कांग्रेस रास्ता दिखाए अच्छा रहेगा। सलमान खुर्शीद को भी ले जाइए। धन्यवाद।